साहब दस बार आपसे मिला, सी एम साहब से भी मिला, लेकिन नहीं सुन रहा है हमारा।
सिंगरौली कलेक्टर के सामने रो रो कर फरियाद सुनाता है ये विष्णु दुबे। विष्णु दुबे अपनी जमीन पर अपना हक मांग रहा है, वो जमीन जो इसके दादा के नाम से है, लेकिन दबंगों ने अधिकारियों के साथ मिली भगत कर जमीन पर कब्जा कर लिया। विष्णु ने इसकी शिकायत सी एम से लेकर मंत्री तक से की, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। इतना ही नहीं, विष्णु की जमीन को कब्जा करने वाले दबंग इतने बेखौफ हैं कि वो इसकी हत्या करने की भी धमकी दे चुके हैं।
श्रीमान हमारे बाबा जी के नाम पे विष्णु प्रसाद दुबे पिता काशीराम दुबे के नाम पे अट्ठाईस बटा चार नया नंबर पाँच सौ पचास है, लेकिन पाँच सौ बाईस बना के हमारा डेढ़ एकड़ का प्लाट रोड के सामने से हटा दिया गया है। और वो बोल रहे हैं अवैध रूप से। हम हमने ऑलरेडी एस डी एम साहब के पास, तहसीलदार साहब के पास, दोनों लोगों के पास केस किया, लेकिन उसका निराकरण कुछ नहीं हो पा रहा है। और और वो लोग हमको जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। जो जमीन जिस नई नई में जिसके नाम पे हुई, अंजनी तिवारी और सुनील सिंह, ये बोल रहे हैं कि आप तुम यहाँ से हट जाओ, तुमको काट के फेंक देंगे। हम क्या करें श्रीमान, हम परेशान हो चुके हैं। हम हमने सी एम साहब माननीय शिवराज सिंह, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह आए थे, उनके पास भी शिकायत किया, और प्रभारी मंत्री राजेंद्र शुक्ला जी के पास भी शिकायत किया, सांसद जी के पास भी शिकायत किया, विधायक जी के पास भी शिकायत किया, महापौर जी के पास भी शिकायत किया, लेकिन आज तक हमारे निराकरण कुछ नहीं हो पाया। ये देखिए श्रीमान, हमारे दादाजी के नाम पे इस पे एक एकड़ पचास डिसमिल का पाँच सौ पचास में प्लाट हुआ है, नया में भी हम लोग का प्लाट काट दिया गया है। डॉक्टर साहब ये बोल रहे हैं कि निराकरण होगा, निराकरण होगा। साहब बोले तो मैं इनकी बात का स्वागत करता हूँ, लेकिन जो नीचे के अधिकारी है कुछ काम नहीं करते, हमारा निराकरण कर ही नहीं रहे हैं। हमारा फोन पकड़ के लूट रहे थे, वो बोले कि तुम्हारा तुम भगो यहाँ से, हम तुमका तुम्हारा कुछ नहीं कर पाएंगे। नाम नहीं वर्मा जी कोई करके है, तहसीलदार है यहाँ के, नगर नगर नगरी तहसील के, वो पकड़ के मोबाइल हमारा लूट लिए। सुनील सिंह पिता शत्रुघ्न सिंह ने लगाया है। घर नहीं, हमारे जमीन का प्लाट कटवाने के लिए एक एकड़ पचास डिसमिल का श्रीमान हमारा वहाँ पे प्लाट है, लेकिन अभी तक निराकरण इसका कुछ नहीं हो गया। सर्वो बंदोबस्त में गलत सूचना दे के अपने नाम पे नया प्लाट करवा लिया गया है। हमारा विनम्र निवेदन है कि हमारी निराकरण मांग पूर्ण हो, हमारा निराकरण कर दिया जाए। जब तक निराकरण न हो तब तक वहाँ पे न सीमांकन हो न जे सी बी का प्लाट कटे।
पूरी घटना सिंगरौली के नौगढ़ इलाके की है। विष्णु की एक एकड़ से ज्यादा जमीन सड़क के किनारे है, लेकिन उस जमीन पर दबंगों की नजर पड़ गई और वो धीरे धीरे कर वो उस पर कब्जा करने लगे। इस दौरान विष्णु अपनी जमीन बचाने के लिए हर उस जगह गया जहां से उसे उम्मीद थी, लेकिन विष्णु को सिर्फ और सिर्फ निराशा हाथ लगी। अब मामला जब कलेक्टर के संज्ञान में आया तो उन्होंने इस मामले की जांच कराने और जल्द ही इंसाफ देने का भरोसा दिया है।
जो आया एक व्यक्ति उपस्थित हुआ था जनसुनवाई में, जनसुनवाई में उन्होंने कुछ जमीन के संबंध में विवाद की जानकारी उसने दी है, तो हमने तत्काल जो तहसीलदार सिंगरौली है उनको बताया है कि एक बार वहाँ उसकी मौका की जांच करते हैं और जो भी उचित कार्रवाई उसमें होती है वो उचित कार्रवाई उसमें करेंगे।
फिलहाल विष्णु दुबे कलेक्टर साहब का भरोसा लेकर घर चला गया है, लेकिन सवाल ये है कि आखिर अभी तक निचले स्तर के अधिकारी क्या कर रहे थे? आखिर जब विष्णु दुबे अपनी फरियाद लेकर उनके पास जाता था तो उसकी सुनी क्यों नहीं गई? कहीं ऐसा तो नहीं कि दबंगों ने अधिकारियों के साथ कोई डील कर ली है। फिलहाल कलेक्टर साहब के निर्देश पर तहसीलदार जी अपनी रिपोर्ट सौंपेंगे। उम्मीद है कि जल्द ही विष्णु को इंसाफ मिल जाएगा और उनकी पुश्तैनी जमीन पर उनका हक होगा। सिंगरौली से हरिओम सिंह की रिपोर्ट, mp तक।